आप जिससे भी ये कह दोगे कि वो आपके लिए सबसे ज़ादा जरूरी है, वही इंसान आपसे अपना हाथ छुडाने लगता है। मैंने कभी किसी को अपने दिल से दूर नहीं किया, बस जिसका दिल भर गया, वो खुद ही मुझसे दूर हो गया। मैंने सब को अपना बना कर देख लिया, लेकिन कोई भी हमेशा के लिए अपना नहीं होगा। पीछे अपनों के हाथ होते हैं। वो मन बना चुके थे दूर जाने का, हमें लगा हमें मनाना नहीं आता। इंसान भी कमाल है, ड्रामे में लोगों का दुख दर्द देखकर रो पड़ता है और असल में लोगों के दुख दर्द को ड्रामा समझ लेता है। पवित्रता सिर्फ नफरत में हैं, प्यार में तो लोग कपड़े भी उतार देते हैं। कैसे कर लेते हैं लोग इश्क दोचार के साथ, मुझे तो उसके बाद किसी का खयाल तक नहीं आया। संबंधों को सिर्फ समय की ही नहीं समझ की भी जरूरत होती है। महबत में हम सिर्फ उस शक्स से हा रहे हैं, जो कहता था कि हम सिर्फ तुम्हारे हैं। मजाग का सहरा लेकर लोग दिल की बात बोल जाते हैं। अगर चुप कराने वाला कोई ना हो तो हालात मुस्कुराना सिखा देते हैं। आपकी काम्याबी के पीछे सबसे बड़ा हाथ किसी और का नहीं आपके बुरे वक्त का होता है। बहुत दर्द होता है उस वक्त जब हम किसी पर अंधे की तरह भरोसा करें। और वो हमें महसूस करा दे कि हम वाकई में अंधे थे। सोच अगर खूपसूरत हो तो सब कुछ अच्छा नजर आता है। जो गुजर चुका है उसे पीछे मुणकर कभी मत देखना। वरना जो आगे मिलने वाला है आप उसे भी खोदोगे। हम सीख ही ना पाए मीठे जूट का हुनर पड़वे सच ने हमसे कई रिष्टे छीन लिए। जो रास्ता इश्वर ने आपके लिए खोला है उसे कोई भी बंद नहीं कर सकता। नीन तो बचपन में आती थी अब तो बस सो जाया करते हैं। जिंदगी में किसी को आसानी से मत मिल जाना। नहीं तो लोग आपको सस्ता समझ लेंगे। जो साथ दे उन्हें साथ रखो। लेकिन दगाबाजों को आउकात में रखो। कुछ लोग आपसे इसलिए भी नफरत करने लग जाते हैं। क्योंकि आपकी सही बात उन्हें कड़वी लग जाती है। बहुत नायाब होते हैं वो लोग जो गुसे में भी बात करने का तरीका नहीं भूलते। आसू चाहे इंसान के हो या जानवर के ये बाहर तब ही आते हैं जब दिल में बहुत तर्द होता है। एक बात बोलूं अगर आप किसी के साथ पूरी जिन्दगी रहना चाहते हो तो उससे थोड़ा दूर रहा करो। गैरों का तो पता नहीं लेकिन अपनों से बड़ा गदार और कोई नहीं होता। याद रखना कि रिष्टों की हिफाज़त दौलत से ज़ादा मुश्किल होती है। कि इतनी अजीब बात है ना कि रिष्टा एक होता है और संभालने वाले दो होते हैं लेकिन फिर भी इसे संभाल नहीं पाते हैं। दुनिया वालों पे नहीं, दुनिया बनाने वाले पे विश्वास करो। समझ नहीं आता किस पर भरोसा करूं। लोग यहां नफरत भी वियार की तरह करते हैं। ना परेशान किसी को कीजिए, ना हैरान किसी को कीजिए। कोई लाग गलत बोले, बस मुस्कूरा कर उसे छोड़ दीजिए। कभी-कभी जिन्दगी के बुरे हाथ से हमें सही रास्ते पर ले आते हैं। जिन्दा इनसान को गिराने में और मरे हुए इनसान को उठाने में गजब की एकता दिखाते हैं लोग। सिर्फ एक वादा, आप अपने आपसे जिन्दगी भरने भाना, जहां आप गलत नहीं, वहां कभी सर मत चुकाना। इनसान चाहे खुद को जितना बिजी कर ले, लेकिन जिससे वो सच्चा प्रेम करता है, उसकी यादों से कभी बच नहीं सकता। एक महबूब, लापरवाहसा, एक महबत, बेपनाहा से, दोनों काफी हैं जुकून बरबाद करने के लिए। बुराई वही करते हैं, जो बराबर ही नहीं कर पाते हैं। हर किसी के बस में नहीं होता, किसी एक के लिए वफादार होना। उन्हीं लोगों को क्रोध सबसे ज़ादा आता है, जो अपने मन की पीड़ा को किसी से कह नहीं पाते हैं। खुद का दर्द खुद से ज़ादा और कोई नहीं समझ सकता। प्रेम इस दुनिया की सबसे सरल चीज है, जिसका मिलना इस दुनिया में सबसे कठिन है। जवाब तो हर बात का दिया जा सकता है, मगर जो रिष्टो की एहमयती नहा समझपाया, वो रिष्टो को क्या समझेगा। वही करता है, वही करवाता है अरे बंदे, तू व्यर्थ में क्यों इतराता है एक सांस लेना भी तेरे बस में नहीं है क्योंकि वही सुलाता है और फिर वही जगाता है चोड़ कर जाने वाला क्या जाने यादों का बोज कितना भारी होता है गलत औजार से आप एक स्कुरू नहीं खोल सकते तो गलत दिशा में महनत करने से आप काम्याब कैसे हो सकते हो अकेले रहने की आदत होनी चाहिए तो कि कोई हमेशा साथ नहीं रहता बात बस इतनी सी है कि या तो तुम या कोई नहीं खास होते हैं वो लोग जो वक्त आने पर वक्त दिया करते हैं मजाक और पैसा खाफी सोच समझ कर उड़ाना चाहिए अच्छे लोगों की इज़त कभी कम नहीं होती क्योंकि सोने के सो तुकड़े करने पर भी उसकी कीमत कभी नहीं घटती वादा अगर निभाना सको तो किसी से किया भी मत करो इस खेल में आपका तो सिर्फ वादा तूटता है लेकिन किसी का दिल अंदर तक तूट जाता है वो इंसान आपकी वैल्यू कभी नहीं समझेगा जिसके लिए आप हमेशा वेले बल रहोगे इंसान अपनी मरजी से खामोश नहीं होता वो किसी ने किसी बात से अंदर तक बहुत सताया होता है एक बात याद रखना हम किसी के लिए एक वक्त तक स्पेशल होते हैं और उनका इंटरेस्ट खतम होते ही वो हमें एक नोर करने लगते हैं अपनी नजर हमेशा उस चीज़ पर रखो जिसे तुम पाना चाते हो उस पर नहीं जिसे तुम खो चुके हो कहते हैं जिन्दगी का आखरी टिकाना इश्वर का घर है कुछ अच्छा कर ले मुसाफिर क्योंकि किसी के घर खाली हाथ नहीं जाते हैं पतनी को उड़ने के लिए पंको की नहीं बलकि अपने पती के साथ और अपने पन की जरूरत होती है जिन्दगी में सब लोग दोस्त या रिष्टेदार बनकर नहीं आते कुछ लोग सबक बनकर भी आते हैं किसी दूसरे की तारीफ क्या करना जब अपना हमसफर ही ला जवाब हो कुछ यूँ ही चलेगा तेरा मेरा रिष्टा हुमर भर मिल जाए तो बाते लंबी और ना मिले तो यादे लंबी वक्त कभी एक जिसा नहीं रहता है उन्हें भी रोना पड़ता है जो बेवज़े दूसरों को रूलाते है उस इंसान का भी तो दर्द समझो जो तुमसे अब कुछ नहीं कहता किसी के इतने करीब भी मत जाओ कि उसे तुम्हारी दूरी अच्छी लगनी लगे वो गलतियां बहुत दर्द देती है जिनकी माफी मांगने का वक्त निकल चुका होता है अगर कोई अकेला है तो इसका मतलब ये हर्गिस नहीं कि कोई उसको पसंद नहीं करता बल्कि वो अकेला इसी लिए है तोकि उसने दुनिया की आउकाद जान ली है औरों के दम पर अगर उड़कर दिखाओगे तो अपने दम पर कुछ भी करने का उनर भूल जाओगे नफरत का खुद का अपना कोई वजूत नहीं होता ये तो महबत की गैर मौजूत की का नतीचा है सिरफ एक गलती की देली है लोग भूल जाएंगे कि तुम पहले कितने अच्छे थे कभी ऐसा हुआ है कोई मिला प्यार हुआ बात होई आदत होई लड़ाईया होई बाते बंध होई तोखा मिला वो छोड़ गया और तुम तूट गये गहमंडी के लिए कोई इश्वर नहीं होता इर्शालू इनसान का कोई पड़ोसी नहीं होता और क्रोधी इनसान का कोई मित्र नहीं होता गलत वहमी जिससे है उसी से बात करो दूसरों से करोगे तो बात बढ़ सकती है हमने एक उम्र गवादी तेरी चाहत में कितना खुश किस्मत होगा तुझे मुफ्त में पाने वाला जीत भीफी की लगती है अगर कोई भधाई देने वाला आपके साथ ना होतो और हार भी सुन्दर लगती है जब कोई आपका अपना आपके साथ खड़ा होतो रात भर गहरी नीद आना इतना आसान नहीं उसके लिए दिन भर इमानदारी से जीना पड़ता है बिना मतलब के कोई भी आपको इज़त नहीं देता इसलिए खुद को इतना सफल बनाओ कि बिना मतलब के भी लोग आपकी इज़त करें बड़े ही खुशनमाव एहम थे कि हम उनकी जिन्दगी में एहम थे कुछ भी नहीं बदलेगा यहां मेरे बिना दो चार लोग रोएंगे सर्फ दो चार दिन के लिए मेरे होने का असर तुम पर मेरे ना होने के बात दिखेगा जो बिना मतलब के बात करे एक ऐसे शक्स की तलाश है मुझे नाकरी सपने देखने के लिए ठीक है लेकिन उन सपनों को जीना है तो मालिक ही बनना पड़ेगा नींद भी नीलाम हो जाती है दिलों की महफिल में जनाब किसी को भूल कर सो जाना इतना आसान नहीं होता मैं तो इस वास्ते चुकूँ कि तमाशा ना बने और तू समझता है मुझे तुझ से कोई शिकायत नहीं है दर्द बता कर बदनाम हो जाओ इस से अच्छा है कि मुस्कुरा कर खामोश हो जाओ कहां हारती हैं औरतें उन्हें तो हराया जाता है अरे लोक क्या कहेंगे ये केह कर उन्हें डराया जाता है जो व्यक्ति इस पष्ट साफ सीधी बात करता है उसकी वानी तीव्र एमम कठोर होती है लेकिन ऐसा व्यक्ति आपको कभी दोखा नहीं देता तुछ से नाराज होकर कहां जाऊंगा तुछ इशारा कर देगा और मैं पिघल जाऊंगा तकलीफ तो मुझे भी होती है मगर ये बात होस्ला देती है कि जब तुम रह सकते हो मेरे बगैर तो मैं क्यों नहीं रह सकता जो नसीब में नहीं है वो रोने से भी नहीं मिलता किसी को दोखा देकर खुश मत होना जब कर्म का चक्कर घूम कर वापस तुम पर आएगा तो तुम कही के भी नहीं रहोगे क्या लूटेगा जमाना खुशियों को हमारी हम तो खुद अपनी खुशियां दोसरों पर लुटा कर जीते हैं रफ्तार दुगनी हो जाती है जब जिन्दगी दाउं पर लगी होती है जरूर मुक्रे होंगे लोग जुबान देकर वरना कागजों की जरूरत नहीं पड़ती मश्रूफ रहने का अंदास तुम्हें तन्हा ना कर दे रिष्टे फुरसत के नहीं तवज़ो के महताज होते हैं जमाना जब भी मुझे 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 दाल देता है लेकिन मेरा रब हजार रास्ते निकाल देता है उसकी जगए आज भी कोई नहीं ले सकता पता नहीं ये खुबी उसकी है या मेरे इश्क की है हम बदले बिल्कुल भी नहीं है बस समझ चुके हैं ये दुनिया कैसी है छोड़ कर जाने वालों ने एक बात सिखाई है कि आने वालों को आउकात में रखना समय एक नदी की तरह है हम एक ही पानी को दुबारा नहीं चुच सकते क्योंकि जो धाना बह चुकी है वो फिर कभी नहीं आएगी मर्द अगर हाथ चुड़ा कर जाना चाहे तो हाथ बढ़ा कर रोक लो त्या पता रुक जाए लेकिन औरत अगर हाथ चुड़ा कर जाना चाहे तो कभी मत रोकना क्योंकि वो हाथ छुड़ाने से पहले ही जा चुकी होती है बुरा इस बात का नहीं लगा कि तुम्हें कोई और अच्छा लगता है धर्द तब हुआ जब हमें नजर अंदास किया गया किसमत भी उसी को बादशाह बनाती है जो खुद कुछ करने का हुनर रखता है बरसो पुराना तूटा रिष्टा भी जुड़ जाएगा लेकिन शर्त है कि उस व्यक्ति को आपकी जरुरत होनी चाहिए किसी का धंग देखकर नहीं उसका मन देखकर उससे जुड़ना चाहिए इश्वर को खोजा नहीं जाता है इश्वर में खोया जाता है जिनके उपर जिम्मेदारियों का भोज होता है उनको रूटने और तूटने का कोई हक नहीं होता दिल की नफरत अच्छी है जनाब दिमाग वाली महब्बत से तो तुम छोड़ दो कोशिशे इंसानों को पहचानने की यहां जरूरतों के हिसाब से सब नकाब बदलते हैं अपने गुनाओं पर सौ परदे डाल कर हर शक्स कहता है कि जमाना बहुत खराब है वक्त भी बदलता है चीज़े भी ठीक होती है लेकिन हम पहले जैसे नहीं रहते मेरे किरदार से वाकिफ होने की कोशिश मत कर हमें समझने में दिल लगेगा और तुम दिमाग वाले हो एक बुद्धीमान व्यक्ती कभी भी बुद्धीमान होने का दावा नहीं करता और एक मूर्ख व्यक्ती कभी ये नहीं मांगता कि वो मूर्ख है पूरी दुनिया घूम लो पर जो सुकून घर में मिलता है वो और कहीं नहीं मिलता